हेलो फ्रेंग, हेलो अवरिवेंड, मैं आणों से हर्षिदा पटे, आज हुम बनाएंगे आलू परुठा बाइट्स आलू परुठा बाइट्स बनाने के लिए हमें चाहिए इंस्ट्रेंट मैस पोटेटो यहें अमुलका बटर और यहें अमुलका मस्ती दई यहें हरा धुनिया, हरी मीच, मरी पाउडर, लाल मेल पाउडर और गर्म मसाला यहें कीहु काटा जो मैंने गुन के रखा है इसमें मैंने थोड़ा सा तेल और नमक लेके मैंने रोटी आप बनाते हैं ऐसा ही बना के रखा है तो चलो सुरू करते हैं आज हम आलू परुठा बाइट्स यह इंस्टन्ट बनने वाला है तो हम इसमें यह मैंस पोटेटो यूज़ करेंगे तो हमीं चाहिए थोड़ा सा गरम पानी हम पानी को गरम करने के लिए रखते हैं तो तो हाई तो हाई हाई कर दो प्रुद्टीन तो दीखें ये पोटेटो का पाउडर जैसा फॉम है इसका इसे बोलते है मेस पोटेटो ये पोटेटो का ही पाउडर जैसा हुए हम इंस्टन कुछ भी बनाना चाहते तो ये यूज करके बना शकते हैं तो हमें इसमें थोड़ा सा गुनगुना सा पानी लेना है थोड़ा थोड़ा करके हमें इसमें पानी लेना है इसमें आप जैसे इसमें पानी डालेंगे और दो मिनिट के लिए इसमें रखेंगे ने तो आपने बोल किया हुआ पोटेटो है इसके जैसा ही ये बन जाएगा हमें थोड़ा थोड़ा करके ही पानी लेना है देखो लगता है ने बोल किया हुआ पोटेटो लेकिन आपको बोल करने के जरुरत नहीं पड़ती है और ये इंस्टेंट बन जाता है इमें इस पोटेटो से आप कुछ भी बना सकते हैं सैंड्वीच बना सकते हैं आलू परोठा बना सकते हैं वड़ा पाउं बना सकते हैं कुछ भी बना सकते हैं अगर आप ये घरमे रखते हैं तो आप इंस्टेंट ये ऐसे बना सकते हैं आपको पोटेटो को बोल करने की ज जल्दी बन जाता है देखों कितना अच्छा दो मिनित में हुमारा ये रेडी हो गया अब हुम इस में लेंगी पहले नमक ये ही मरी पाउडर ये ही हरी मीर्च गरम मसाला और थोड़ा सा लाल मीर्च पाउडर और ये हैं हरा धन्या अगर आप चाहते हैं तो इसमें आप ओन्याल गार्लिक भी ले सकते हों मैंने यहां ओन्याल गार्लिक के बिना ही आज बनाया है आप चाहते तो इसमें और कुछ भी वेजिटेबल्स ले सकते हैं अब हुमें इसे अच्छी तरह से ऐसे मिक्स कर लेना है देखो पाने की भी बहुत जरूरत नहीं पड़ती थोड़ा थोड़ा करके हम लेते हैं तो इसा बन जाता है हमारा यह मैं इस पोटोटों से किसी को पता बही नहीं चलता है आपको इसा ही लगेगा कि बोईल किया हुआ पोटेटों ही है अब हम इसको साइड पर रखेंगे हमें इसको सेलो प्राइ करना है तो एक कवी लेंगे एक पैन लेंगे अब क्यास को अन करेंगे यह मैंने गिहु काटा ही लिया है लेकिन हमें यह बहुत नरब नहीं कर लेना है ऐसा ही रखना है जैसे हमें रोटी बनाते हैं थोड़ा सा हमें आटा लेना है ऐसे अब हमें थोड़ी बड़ी वाली रोटी बनानी हैं एक ब्रेकफ़स्ट जैसा है आपको भूख लगी हो तो आप इंस्टरंट यह बना के खा सकते हैं अगर आपके घर पे कोई गेश्ट आ है तो भी आप इंस्टरंट बना सकते हैं इमेज पोटी तो आप घर पे रखते हैं तो आपके कुछ भी कभी भी बना सकते हैं आप इसे हमें थोड़ी से बड़ी साइस की रूटी बनानी है यह टेस्ट में भी बहुत अच्छा लगता है और खाने में अच्छा लगता है देख रहें से हमें एक बड़ी साइस की रूटी बनानी है इस पर हम लगाएंगे यह जो हमने मेस पोटेटो से तैयार करके रखा है थोड़ा थोड़ा करके हमें ऐसी सारी रूटी बी फैला देना है इसको इसमें हमें पोट नहीं लेना है थोड़ा साही लेना है ऐसे और सारी रूटी पे इसे फैला देना है झाल कहीं जगे पर बाकी नहों ऐसे हुमें अच्छी तरह से इसको फैला देना है देखो ऐसे अब हुम इसका ऐसे एक रोल बनाएंगे देखो ऐसे थोड़ा से दबा के रखना है अब हम इसकी साइड को ऐसे कट कर लेंगे और ऐसे कट लगाएंगे अब अपने दूनों हाथों से बीच में से हमें ऐसा करके ऐसा प्रेश करना है देखो ऐसे अब आप ऐसा करके हमें ऐसा प्रेश कर लेना है आप झाल अब हम इसको यह है बटर बटर में हम सेलो फ्राइ करेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है सबसे पहले पेइन में हम फोड़ाँगा थोड़ा सा बटर रखेंगे इस पर हमें इतिक्की को एसे रखेंगे फिर से हम इस पर थोड़ा ऐसा बटर लेंगे इतना दिखने में अच्छा लगता है इतना टेस्ट में भी बहुत अच्छा लगता है अच्छा लगता है अच्छा लगता है दोनो शाई अच्छा लगता है झाल झाल इससे हमें अच्छी तरह से दोनों साइड ऐसे ही पकानी है थोड़ा सा ब्राउन कलर आज जाए इसका तो यह क्रंची भी होगी झाल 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 इससे हमें एक बार ऐसे पलटा के रखना है और दोनों साइड से हमें अच्छी तरह से ऐसे थोड़ा सा ब्राउन कलर आज जाए तब तक हमें इसको पकाएंगे और थोड़ा क्रंची भी हो जाएगी तो देखो कितने अच्छा लगता है ने बीच में से हमें थोड़ा ऐसे पका लेना है तो देखो फ्रेंट्स रेड़ी है हमारा ये आलू परोठा बाइट्स अब हम इसको प्लेट में निकालेंगे छवार लगता है आल को फ्रेंगे दे याँ कमन्स बाइव परविंग क्लिक में हम सव करेंगे इसको मस्ती दई के साथ यह पराख्रा दई के साथ बहुत अच्छा लगता है तो यहीं अमुल का मस्ती दई इसका नाम ही मस्ती दई है और खाने में भी इतना ही मजाता है तो हम इसको ऐसे ही रखेंगे अगर आप चाते तो इसमें लाल मेज, हरा धनिया, हरी मेज कुछ भी ले सकते हैं लेकिन मैं आज इसको प्लेन दई के साथ ही सव करूंगी सोडा साइस पर रखूंगी हरा धनिया तो दिखो फ्रेंड्स रेडी है हुमारा यी आलू परोटा बाइट्स यह बहुत अच्छा लगता है टेस्ट में और खाने में भी तेंकिव मुल्टीं